वेल्कम बैक टो मैंडोरी डीज़ डिखाते हैं यह दुर्गा पूजा का मेला है बस्ती में जो पूरिमा तक रहता है एक बस्ती में एक सुल्तान पूर में दो जग मैं पूरिमा तक रहती हैं माता जी बागी हर जगह पहले ही दसमी तक दुरॡगाजी भी सरजित हो जाती है तो यह मेले का आप देख सकते हैं दुरॡगाजी का भी सरजन का तयारी हो रहा है इसो लोग कर रहा है यह smoke पान जो है खा रहा है बच्चे काफी enjoy किये थे इसको ये देखिए इसको बहुत अच्छा लग रहा है धुआ करने में ये मेले का है सब काफी भीड लगती है बहुत फेमस है यहां का मेला पूरिमा तक दुरुगा जी रहती है ये सब हमारे धर के ही आसपास का ही मेला है मैं कहीं जाना नहीं था बाहर आप देख सकते हैं भी सर्जन के लिए ले जाया जा रहा है माताजी को इसलिए सड़क पे बहुत ज़्यादा भीड लगी हुई है पूरा तयारी के साथ है ऐसा नहीं है कि कहीं से इधर उधर कुछ होने पाए सब ब्यवस्था सब अच्छी थी कानून ब्यवस्था भी बहुत अच्छी थी हम लोग मेले में काफी इंजॉय किये थे कभी कभी अच्छा लगता है ये सब भी आपको हमारी अगर ये वीडियो पसंद आई होगी तो एक बार कमेंट जरूर करिएगा कि कैसा लगा और लाइक सेर सब्सक्राइब जरूर करिएगा हमारे चैनल पे वीडियो नहीं समझ आ रही थी क्योंकि हम भी बेस्त हो गया थे दसहरा और दुर्गा पूजा क्योंकि हमारे घर के सामने ही माता जी का पंडाल बना हुआ था तो हम लोग पूजा पाट में बेस्त हो गया थे और घर पे भी महमान आ गया थे अब जाके थोड़ा सफ्री हुए हैं तो जैसा भी बना पाए हैं तूटा फूटा सबको एक में हमने एडिट करके डाल दिया है यह देखिए इस मोख पान भाईया बना रहा है यहां पर हम लोग खड़े हैं काना काने के बाद हम लोग टालते गए गया थे इंज्वाय करने यह सब को ज़या ज़्यादा इसलिए भी अच्छा लग रहा था क्योंकि सब को वीडियो बनाना था वीडियो बनाने के लिए हम लोग इसको खाका के दूआ कर रहे थे यह हमारे हां की माता जी हैं जो हमारे हम घर के सामने बैठी हुई हैं घर के पास ही जा रही हैं हम लोग आरती मे गए हैं एकदम लाश टाइम जब जा रही थी पिसर्जन के लिए तो उस समय आरती का ही है यह काफी रहनक लगा रहता है पूरे पंद्रह दिन नौ रात रुज के बाद पूरिमा तक काफी रहनक लगा रहता है हमारे घर के पास हम लोग भी बैस्त हो गए थे क्योंकि यहां पे जोती यात्रा निकलती है साथ में भंडारा होता है हमन होता है जागरड होता है चौकी होता है माता का यह हमन का है इसमें हमने उल्टा सिधा जब इसमें अड़ कर दिया है यह हमन हो रहा है सारे लोग हमन कराने गए हैं हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आई होगी तो इसे एक बार लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिएगा और साथ में कमेंट जरू करिएगा कि हमारे यहां की माता जी दुर्गा जी का पंडाल आपको कैसा लगा धन्यबाद दोस्त